अक्सर ये माना जाता है कि कैंसर दिल संबंधे बिमारियों रीट की हड़ी में चोट, स्टोक और दिल पर लगी चोट जैसे बिमारियों का इलाज होना अर्संभव है लोग जब भी इन तरह की बिमारियों की बारे में सुनते हैं तो निराश हो जाते हैं कि अब इसका कोई समाधान नहीं है अब इस तरह की ला इलाज बिमारियों का इलाज संभव है और ये तक्नीक है स्टेम सेल थेरपी step cell इस युग की दुनिया की number one खोच है हमारा शरीर बहुत सी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है हर कोशिका का अपना कारे होता है step cells या step कोशिका ऐसे cells होते हैं जो विभाजित होने के पाद फिर से पूनरूप धारन कर लेते हैं इन कोशिकाओं से लगभग शरीर के किसी भी अंग की कोशिका तयार की जा सकती है आजकल बढ़ते प्रदूशन, मिलावटी खाद सामगरी, फलो और सब्सियों में हाली कारक रसाइनों के कारण हर व्यक्ति के cell कमजोर हो गए हैं जो लोग बाहर से स्वस्थ लग रहे हैं उनके cell भी कमजोर हो गए हैं कोशिकाओं के कमजोर होने के कारण खतरनाग बिमारियों का खत्रा बढ़ गया है लेकिन stem cell की मदद से कमजोर cell यानि कोशिकाओं को ठीक किया जा सकता है जब बच्चा अपनी मा के पेट से जनम लेता है तब उसके पेट की नाड अपनी मा के बच्चे दाने के साथ चुड़ी होती है उस नाड में होते हैं stem cell इन stem cell से ही बच्चे का पूरा शरीत बनता है अगर इस नाड को संभाल के रखा जाए तो ये नाड जिस बच्चे की है उसे रोगों से बचाने में काम आती है लेकिन stem cell पैंक में इस नाड को संभाल कर रखने का खर्च बहुत ज्यादा है और हर व्यक्ति की नाड सिर्फ उसी के लिए उप्योग में लाई जा सकती है क्योंकि सभी का DNA अलग-अलग है अब जिनके पास अपनी नाड अंब्रिनिक stem cells सुरक्षित करके रखी हुई नहीं है उनके लिए क्या अब चौका देने वाली बात ये है कि मा की कोक में पाई जाने वाले stem cell की तरह ऐसे ही stem cell कुछ फलो में भी पाई गए हैं जनम की नाड के stem cell तो सिर्फ उसी बच्चे को काम आते हैं जिसकी वे नाड हो लेकिन ये फ्रूट में से बनाए हुई stem cell सभी मानव जाती को काम आ रहे हैं स्वेटसेलेंड के प्राकृतिक जंगलों में 200 साल पुराने ग्रीन आपल यानि मेलस डोमेस्टिका के पेड़ हैं जिसके एपल तीन से चार महीनों तक पेड़ से अलग होने के पावजूद भी ताजा यानि फ्रेश रहते हैं इसका कारण जानने के लिए शोद किया गया शोद में ये पाया गया कि इस एपल में वही stem cell है जो कर्द में पल रहे बच्चे की नाड में होते हैं हमारे वेग्यानिकों और शोद करताओं की टीम ने विरल पौधों से stem कोशिकाओं को बाहर निकालने की एक नौवल सेल कल्चर टेखनोलोजी को विक्सित किया है मेंस डोमेस्टिका एपल से stem cell निकाल कर साथ में सोलर वाइटेस stem cell अकाइपरी, क्रेंबरी, कॉडिस सैप साइनेंसिस, सीचोफाइलम कम्यून और वीटिक्स अगनस कास्टस मिलाई गई जो पोशक तक्वों का भंडार है इसे मिलाने की वज़े ये है कि नए stem cell की निर्मिती और पोशन के लिए भरपूर पोशक तक्वों की आविश रखता होती है सोलर वाइटेस, दुरलब गामे तीन तरूरिये फ्रेक्स अंगूर की उत्पती फ्रांस के बरगंटी शेत्र में हुई है जिसमें बहुत उचिसतर पर एंथोसाइनिंग होता है ये एंटी ओक्सिरेंट में सम्रिद है जो यूबी विक्रन द्वारा उत्पन मुक्त कनों से त्वचा की रक्षा करने में मदद करता है उम्र बढ़ने और यूबी विक्रन से त्वचा की एपिधेलियल स्टेम कोशिकाओं की रक्षा करने में सक्षम है अकाई बेरी अकाई बेरी एंथोस नाइन्स और ओमेगा थ्री फैटी एसिट की तरह शक्तिशाली एंटी ओक्सिरेंट का सबसे अच्छा घ्याद स्ट्रोथ है अकाई बेरी पोशक तत्वों का एक घजाना है और मूलेवान ट्रेस खनीजों और सुक्षम पोशक तत्वों की प्रचुर्ता के साथ आविशक अमीनो एसिट की लगबग सही रचना है अकाई बेरे की एंटी ओक्सिरेंट सामक्री गिंको से पांच कुना अधिक है और रेड वाइन की तुला में 33 तुना अधिक है क्रैंबेरी फलका अर्ग मूत्रपत के संक्रमन श्वसन संबंधि विकार गुर्दे की पत्थरी कैंसर और रित्र रोक को रोकने में बदद करता है के पेट की बीमारियों और मदू में को रोकने में भी फाइदे मंद है साथ ही टैंटी प्लाक के कारण हुने वाले मसूडों की बीमारियों में भी सहायक है कॉडिसेप साइनेंसिस मुक्तकनों संक्रमनों और सूजन से लड़ने की प्राक्रितिक श्रमता से भरपूर कॉडिसेप्स प्रभावशाली रोक से लड़ने वाले मश्रूम हैं जो सदियों से श्वसन संबंधे विकार, खांसी, जुकाम, लिवर को नुकसान और अन्य लक्षनों को कम करने के लिए उप्योग किये जाते हैं कॉडिसेप्स पुर्शों में यौन रोक का इलाज करने में मदद करता है, सहल शक्ती और काम एच्छा में सुधार करता है जो स्टेरोइडल हार्मोन के अग्रदूत होते हैं यह रजोनी वृती मासिक धर्म एंठन के लक्षनों को नियंद्रत करने में मदद करता है, मासिक धर्म संबंधे विकारों में मदद करता है लाग आज की 23 रफ्तार की जिन्दकी बदलती जीवन शैली और खाने की खराब आतों के कारण हम वो सारे पोशक तत्व नहीं ले पा रहे जिनकी हमें आविशक्ता है कीवा ट्रिपल स्टेम सेल में मौजूद पोशक तत्व मानव शरीर की संबून आविशक्ताओं को पूरा करते हैं जिससे शरीर में दिन भर उर्जा रहती है एवं लंबे और स्वस्त जीवन के लिए विभिन भयानक बीमारियों से बचाने में मदद करते हैं ट्रिपल स्टेम सेल शरीर को वाइटेलिटी, तोचा के सेल्स को सुरक्षा, भारी वातावरन और तनाव से बचाव और पटी उम्रक के प्रभाव से बचाता है और स्किंद को युवा बनाता है यह पूनर रूप से सारे सेल्स को पुनर जीवित करता है, आपके अब यह वो के बेकार हो गई सेल्स का पुनर निर्माट करता है, जिससे आपके अब यह पूनर रूप से ठीक होकर ठीक से काम करने लगते हैं और बिमारी का नामो निशान मिट जाता है दिल को स्वस रखने में मदद करता है, कॉलेस्टरॉल और ब्लड प्रेशर केस्टर को सामाने बनाई रखने में सहायक है खून का जमना रुपता है, दिल की पंपिंग शंता बढ़ाता है, दिल की मास पेशियों को शक्ती देता है नाड़ी तंत्र को मस्पूत बनाता है और दिल की समस्याओं में उप्योगी है इतना ही नहीं यह तवचा में कोलेजन को बढ़ाता है जिससे जुर्या कम होती है और तवचा जवान एवं मुलाइम रहती है साथे यह अन्य तवचा की समस्याओं में भी उप्योगी है ये पेट के लिए लाबकारी है, पाचन को सुधारता है और कब्स को दूर करता है, ये शरीर से हानिकारत तत्वों को नश्ट करता है, रक्त को शुद करता है और बीमारियों से बचाता है, ये हड्डियों, दातों, बालों और नाखनों को स्वस्थ रखता है, ग्लूकोस कास दर सामाने बनाई रखता है शुगर की बीमारी में लापकारी है कैंसर जैसी जान लेवा बीमारी को रोकने में सहायक है बीमारियों से लड़ने की श्रमता बढ़ाता है कोशिकाओं की क्रिया को नियमित करता है संटमन से बचाता है वजन संतूलित करता है घाव जल्दी ठीक करता है तनाफ एवं चिंता संबंदे विकारों को दूर करता है सतर्कता स्मृति एवं एकाग्रता बढ़ाने में सहायक है इससे ऑस्टियो आर्थ्राइटर्स और गठिया के रोगियों को बड़ी राहत मिल सकती है यह घुटनों पीट और अन्य जोडों के दर्द को कम करता ह विबिन नेत्र विकारों से संबंदित परेशानियों को कम करने में सहायक है गुर्दे और जिगर को कारेशील बनाई रखता है यह तंत्रिकाओं और लाल रक्त कोशिकाओं को स्वस्थ रखता है यह हार्मून कारेश प्रनाली को नियंद्रित करने में मददकार है महिलाओ में हुने वाले श्वेत प्रदर की समस्या और समाने महावारी आधी में सहायक है। यह शरीर की कई महत्वपून प्रक्रियाओं को कारेशील रखने में भी सहायक है। कीवा ट्रिबल स्टेंप सेल ड्रॉप्स एक प्राक्रितिक उत्पाद है। जिसे स्विस कॉलिटी फॉर्मूला के साथ तयार किया गया है। यह और्गैनिक प्रमानित, हलाल प्रमानित और कोशर प्रमानित है। और GMP दिशा निर्देशों के तहट उत्पादित किया किया है। इसके सौ से अधिक क्लिरिकल ट्राइल्स है और तेजी से और बहतर अफशोशन के लिए इसे नेलो टेक्नोलोजी के साथ प्रोसेस्ट किया किया है। सेवन का तरीका दस बुंदे सुभा एवं शाम की भोजन से आदा घंटा पहले खाली पेट ले।